हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो पार्ट वन होता है, यानी अलजेब्रा सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number six financial planning. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर टू आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। फ्रेंड्स, आप यही सोच रहे होंगे कि यहाँ पे सर स्क्रीन पे वीडियो क्यों लेकर आ गए। दोस्तों, इसका सवाल का जवाब मेरे पास है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो हमें टॉपिक पढ़ना है आज के इस लेक्चर में, ये टोटली थियोरेटिकल टॉपिक है। इसमें बहुत सारी थियरी है जो कि हम लोग बोर्ड पे पूरा पूरा नहीं लिख पाते दोस्तों। जैसे कि आपको पता ही है कि जब भी हमें सॉल्व कराना होता है तो हम तो आपको बोर्ड पे पढ़ाते ही है, लेकिन आपको कंसेप्चुअल नॉलेज थियरी का भी पढ़ना उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जितना कि आपको न्यूमेरिकल्स पढ़ना। ठीक है दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले टैक्सेस के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि इसके पहले का लेक्चर, लेक्चर नंबर वन में हमने देखा था कि कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू, और प्रैक्टिस सेट नंबर 6.1 भी हमने सॉल्व किया हुआ था। ठीक है, जरूर से आपने देखा होगा वो वीडियो, पहला लेक्चर। आज दूसरा लेक्चर है, तो 6.2 प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने के पहले आपको कुछ थियोरेटिकल चीज़ें टैक्स के रिगार्डिंग पता होना चाहिए। ठीक है, तो टैक्स का मतलब क्या होता है? We know that कि टैक्स जो होते हैं दोस्तों, ये बहुत सारे प्रकार के होते हैं। ठीक है, एंड we know that कि टैक्स is nothing but जो टैक्स हम देते हैं नॉर्मली सरकार को, वो अलग अलग तरीके से देते हैं। तो नॉर्मली यहाँ पे वही दिया, that is type of taxes. तो generally there are two types of taxes, direct tax और इनडायरेक्ट टैक्स। तो डायरेक्ट टैक्स का मतलब होता है taxes which are paid directly by the tax payer, यानी कि जो भी उपभोक्ता होता है, यानी जो टैक्स पेयर होता है, वो डायरेक्टली टैक्स पे करता है ना, उसको डायरेक्टली डायरेक्ट टैक्स बोलते हैं। जैसे कि आपका इनकम टैक्स, जो भी आप कमाते हो उसका कुछ परसेंट टैक्स आपको देना पड़ता है गवर्नमेंट को। वेल्थ जो भी होता है, आपकी प्रॉपर्टी जो भी होती है उसकी टैक्स देना पड़ती है। प्रोफेशनल टैक्स होता है, जो प्रोफेशनल तौर पर जो काम करते हैं उसको प्रोफेशनल टैक्स देना पड़ता है। और एक होता है इनडायरेक्ट टैक्सेस, इसमें ये जो टैक्स होते हैं ये डायरेक्टली पे नहीं करना पड़ता है, इनडायरेक्ट टैक्स के तौर पे पे, पे करना पड़ता है। जैसे कि आपका सेंट्रल सेल्स टैक्स होता है, वैल्यू एडेड टैक्स होता है, जो कि जो कस्टमर होते हैं, जो कंज्यूमर्स होते हैं, जो मार्केटर्स होते हैं, इनको यहाँ पे पे करना पड़ता है। सर्विस टैक्स देना पड़ता है, एक्साइज ड्यूटी देना पड़ता है, कस्टम ड्यूटी देना पड़ता है। तो ये भी एक तरीके से टैक्स होता है, लेकिन डायरेक्टली हम पे नहीं करते हैं, उसको इनडायरेक्टली पे किया जाता है। That's why it is called as a indirect taxes. उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये पसंद आ रहा होगा दोस्तों, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करते जाना। जैसे कि आपको पता है ये थियोरेटिकल चीज़ मैं पढ़ा रहा हूँ आज, तो आप लोग भले से ही थोड़ा सा लाइक मायूस हो गए होंगे कि सर आज बोर्ड पे नहीं आए, बट दोस्तों ट्रस्ट मी, जब भी हम लोग को मौका मिलता है, मौका क्या 99% हम बोर्ड पे ही आते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हम लोग लिख नहीं पाएंगे, इतने सारी चीज़ें हम बोर्ड पे नहीं लिखा पाएंगे। That's why हम लोग यहाँ पे आपको प्रेजेंटेशन के माध्यम से समझाने की कोशिश कर रहे हैं। अगला बात करेंगे इनकम टैक्स। जैसे कि आपको ये वर्ड बहुत सुना होगा आपने, बहुत फेमस वर्ड भी है इनकम टैक्स, यानी कि जो भी हम इनकम कमाते हैं, जो पैसे कमाते हैं, उसका कुछ परसेंट टैक्स हमें पे करना पड़ता है। तो इनकम टैक्स का मतलब क्या होता है? If the income earn in India, हमारे इंडिया में जो भी पैसे हम कमाते हैं, चाहे हम इंडिविजुअल अकेले के दम पे कमाए, चाहे हमारा कुछ इंस्टीट्यूट है या फिर कोई हमारा कंपनी है, इंडस्ट्री है, उसका एक लिमिट गवर्नमेंट ने तय किया हुआ है। तो अगर हम वो लिमिट से ज़्यादा कमाते हैं तो हमें जो है इनकम टैक्स जो है भरना पड़ता है according to the income tax act. एक नियम बनाया हुआ है एक लॉ बना हुआ है इनकम टैक्स एक्ट, वो टैक्स के अकॉर्डिंगली हमें इनकम टैक्स भरना पड़ता है। अब ये इनकम टैक्स का कंप्यूटेशन कैसे होता है, कैसे निकाला जाता है, तो as income tax is tax levied on income, यानी कि जो हम कमाते हैं, हमारा इनकम जो आता है उसके ऊपर जो टैक्स लगता है उसी को बोलते हैं इनकम टैक्स। तो ये बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है, नेसेसरी हो जाता है ये जानना कि different different source of income क्या हो सकते हैं। तो generally there are five main heads of income. या तो आपका सैलरी के माध्यम से इनकम आ रहा है, समझ लो आपका सैलरी बहुत अच्छा है, ठीक है ना, तो वो सैलरी अगर जो भी गवर्नमेंट ने लिमिट बनाया है उससे ज़्यादा अगर आपका सैलरी है तो आपको इनकम टैक्स पे करना पड़ेगा। या फिर आपका इनकम कोई भी हाउस से, घर से, प्रॉपर्टी के बिजनेस से, रियल इस्टेट से आपका अगर आ रहा है तो आपको इनकम टैक्स भरना पड़ेगा। आप कोई बिजनेस करते हो तो इनकम फ्रॉम बिजनेस या फिर जो भी आपका प्रोफेशन है, प्रोफेशनल टैक्स जिसको बोलते हैं, तो वो तरीके से भी आपको इनकम टैक्स भरना पड़ेगा। फिर कैपिटल गेन्स होते हैं, जैसे कि आपको पता है कि लाइक बहुत सारे अलग अलग चीज़ें होती है, वहाँ से भी इनकम आते हैं, income source from other sources आते हैं, कोई ई कॉमर्स करता है, कोई बहुत सारी चीज़ें करती है, तो हर जगह से जो इनकम आपके ऊपर आ रहा है, आपके लिए जो आ रहा है, उसका कुछ प्रतिशत जो है आपको गवर्नमेंट को पे करना पड़ेगा as a income tax. Clear है? तो यहाँ पे कुछ हम लोग बात करेंगे कि जो टैक्सेस होते हैं ना, गवर्नमेंट के टैक्सेस बनाए हुए हैं बहुत सारे, तो वो एज के हिसाब से बनाए हैं। जो टैक्स पेयर के एजेस होते हैं बहुत सारे, हर हर साल बनता है। जैसे कि आपको पता है कि हर साल हमारा एनुअल बजट पेश होता है, तो वो जो एनुअल बजट जो होता है दोस्तों, उसके हिसाब से टैक्सेस में ऊपर नीचे किया जाता है। तो ये टैक्सेस में क्या है, सबसे पहले हम लोग देखेंगे ये टेबल के माध्यम से। ऐसे आपको तीन टेबल में दिखाने वाला हूँ, हर एक में यहाँ पे अलग अलग चीज़ें लिखी हुई है। तो सबसे पहला हम लोग बात करेंगे कि इंडिविजुअल्स जो up up to the age of sixty years है, यानी कि साठ साल तक कोई भी अगर इकलौता इंसान है तो वो कितना कमाएगा तो कितना टैक्स भरना पड़ेगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे कॉलम है टैक्सेबल इनकम का, यहाँ पे इनकम टैक्स कितना लगेगा वो, फिर एजुकेशन नेस जो होता है वो, और साथ ही में secondary and higher education cess जो होता है वो कितना लगेगा। तो अगर आप टू लाख फिफ्टी थाउजेंड यानी कि दो लाख पचास हज़ार तक कमाते हो, कोई भी तरीके से कमाओ, दो लाख पचास हज़ार आपका अगर ईयरली इनकम है, साल का इनकम दो लाख पचास हज़ार है, तो आपको कोई भी टैक्स भरने की जरूरत नहीं है, यानी नील, आपको कोई भी टैक्स नहीं भरना है, एजुकेशन सेस भी नहीं भरना है, हायर एजुकेशन टैक्स भी नहीं भरना है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं, अगर आप दो लाख पचास हज़ार से पाँच लाख के बीच में कमाते हो तो आपको जो है पाँच परसेंट भरना पड़ेगा ऑन द टैक्सेबल इनकम, ठीक है। जो भी आपका टैक्सेबल इनकम रहेगा minus two lakh fifty thousand आप कर दोगे तो आपको फाइव परसेंट उसका भरना पड़ेगा, जो कि बहुत ही कम अमाउंट होता है अगर देखा जाए तो। और एजुकेशन सेस टू परसेंट होता है इनकम टैक्स का, और सेकेंडरी और हायर एजुकेशन सेस वन परसेंट होता है। वही अगर आपका इनकम फाइव लाख से टेन लाख के बीच में आता है साल का इनकम, तो आपको बारह हज़ार पाँच सौ प्लस ट्वेंटी परसेंट जो भी टैक्सेबल इनकम रहेगा माइनस फाइव लाख करके वो आपको भरना पड़ेगा। तो ये टू परसेंट इनकम टैक्स आपको भरना पड़ेगा एजुकेशन सेस में, वैसे ही वन परसेंट इनकम टैक्स में। और मोर देन आपका टेन लाख अगर जाता है दोस्तों तो आपको एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ plus thirty percent on taxable income minus ten lakh करना पड़ेगा, तो आपका जो वैल्यू कैलकुलेट होगा। और ये सभी चीज़ दोस्तों हम लोग थियोरेटिकल मैं क्यों पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि एक्चुअल में ये चीज़ सॉल्व करना है हमको। जो भी मैं नेक्स्ट लेक्चर आऊँगा लेके, आपका ये दूसरा लेक्चर है, तीसरा लेक्चर, लेक्चर नंबर थ्री जब लेकर आऊँगा तो वो बोर्ड पे लेके आऊँगा और उस पर सीधा सीधा हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर 6.2 ही सॉल्व करने वाले हैं। और उसमें एक्चुअल में रियल में क्वेश्चन रहेंगे कि इतना सैलरी है या फिर इतना पैसा आता है तो कितना टैक्स देना पड़ेगा। तो ये सभी चीज़ कैटेगरी के वाइज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो बस ये थियोरेटिकल लेक्चर इसलिए लेकर आया ताकि आपको एटलीस्ट थोड़ी थोड़ी थियोरेटिकल चीज़ें पता रहे, ठीक है ना। अब ये देखोगे फिर टू परसेंट इनकम टैक्स इस पर लगने वाला है और वन परसेंट ये चाहे सरचार्ज जो रहेगा वो टेन परसेंट का इनकम टैक्स का होता है, जो कि नॉर्मली अगर किसी का इनकम फिफ्टी लाख से वन करोड़ के रुपीस में जाता है तो फिफ्टीन परसेंट इनकम टैक्स जो होता है ना इंडिविजुअल का, वो यहाँ पे देखा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, अग, अगला यहाँ पे मैं सीधा चार्ट ओपन करता हूँ। सीनियर सिटीजन का अगर सिक्सटी टू एटी ईयर्स का एज है तो उसमें अगर बात करें तो अगर उसका इनकम लाइक थ्री लाख है तो उसका नील है, यानी कि कोई भी पैसा नहीं लगेगा। लेकिन थ्री लाख से फाइव लाख के बीच में है तो पाँच परसेंट लगेगा। अगेन सेम चीज़, फाइव लाख से लेकर टेन लाख है तो टेन थाउजेंड और ट्वेंटी परसेंट साथ में और माइनस जो भी उसका टैक्सेबल इनकम रहता है वो। एंड साथ में अगर टेन लाख के ऊपर है तो आपका one lakh ten thousand plus thirty percent जो है वो यहाँ पे लगेगा। ये किसके लिए था दोस्तों, सिक्सटी टू एटी ईयर्स के जो सीनियर सिटीजन्स होते हैं उनके लिए था। वही अगर नेक्स्ट बात करें हम लोग, जो अगला आपको यहाँ पे देखने मिलेगा वो है सुपर सीनियर सिटीजन्स, यानी कि जो एटी ईयर्स के ऊपर होते हैं। तो उनमें क्या होता है कि जो पाँच लाख तक अगर जो कमाता है तो उसको कोई भी पैसा देने की जरूरत नहीं है, लेकिन पाँच लाख से टेन लाख के बीच में है तो उसको ट्वेंटी परसेंट भरना पड़ेगा एंड मोर देन टेन लाख है तो उसको one lakh plus thirty percent जो है भरना पड़ेगा। तो यही होते हैं यहाँ पे टोटल इनकम टैक्स के हिसाब से, ठीक है ना दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ भी आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट बात करें तो आप देखोगे यहाँ पे ऑलरेडी कि हमारा जितने भी टेबल्स थे रिगार्डिंग इनकम टैक्स वगैरह ये सब चीज़ यहाँ पे कंप्लीट हो गए। तो उम्मीद करता हूँ कि बेसिक तौर पर यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा कि क्या होता है इनकम टैक्स, क्या होते हैं, कौन कौन से टाइप की टैक्सेस होते हैं, किस तरह से लागू होते हैं, क्या होता है उसका स्लैब जो होता है लाइक फाइव परसेंट टेन परसेंट क्या स्लैब होता है, ये आपको समझ में आ गया होगा। तो जब हम लोग लेके आऊँगा नेक्स्ट लेक्चर, यानी कि will solve practice set six point two in the next lecture, जब भी हमारा अगला लेक्चर आएगा जिसको हम लोग बोलेंगे लेक्चर नंबर थ्री, तो उसमें हम लोग आपके लिए practice set six point two solve कराएंगे और उसमें रियल एग्जाम्पल्स रहेंगे और उसको सॉल्व करने में काफी मजा आएगा। तो बिल्कुल ही मिस मत कीजिएगा अगला लेक्चर, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है और ये इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर भी होएगा, सिक्स पॉइंट टू एक्सरसाइज आखिरी प्रैक्टिस सेट रहेगा। तो अगला लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से देखिएगा, जल्दी मिलेंगे आपके सामने। तो आज के लिए thank you so much for watching this video and उम्मीद करता हूं कि आप सभी को हमारा ये जो वीडियो है पसंद आया रहेगा। थोड़ा भी थियोरेटिकल चीज़ आपको समझने में, क्योंकि जितना इंपॉर्टेंट सॉल्व करना होता है उतना इंपॉर्टेंट जो थियोरेटिकल नॉलेज होता है उसको भी लेना होता है दोस्तों, तो बिल्कुल मत स्किप करना। एंड साथ ही में अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ये वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स, छोटे हो चाहे बड़े हो, क्योंकि ये इनकम टैक्स के बारे में जानकारी वो बहुत लोगों को चाहिए होती है एंड बहुत लोग तक पहुंचनी चाहिए, तब जाके वो लोग एक आइडियल सिटीजन बन पाएंगे। तो आपका बस यही है कि फटाफट से वीडियो को लाइक करो, मैक्सिमम पीपल तक शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.